जी CAF 04 आज के लेक्चर का आगाज़ करते हैं। लेक्चर नंबर 4 है हमारा। प्रीवियस लेक्चर में हमने ऑफ़र के एसेंशियल स्टडी किए थे और आपको होम असाइनमेंट दी थी। अभी उसके जो क्वेश्चंस हैं उनको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। असाइनमेंट अपने सामने रखिए, कहीं पे अगर आपका सोल्यूशन डिफरेंट है तो डिस्कशन में पार्टिसिपेट कीजिएगा। सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1 कह रहा है Adeel offers to sell his furniture to Babar for rupees 50,000। Babar accepts this offer. Subsequently अच्छा, अब जब देखें अदील ने बाबर को ऑफर की और बाबर ने एक्सेप्ट कर ली। अब इस पॉइंट ऑफ टाइम पे दोनों के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ठीक है। अच्छा, अगर कॉन्ट्रैक्ट हो गया तो मुझे बताइए, अदील ने फर्नीचर बेचना है और बाबर ने 50,000 देना है। अदील फर्नीचर दे रहा है ना, अदील के लिए कंसिडरेशन क्या है? 50,000, और बाबर 50,000 दे रहा है, बाबर के लिए कंसिडरेशन क्या है? फर्नीचर, ठीक। अच्छा, इसी तरह मुझे बताइए, अब दोनों पार्टीज के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट हो गया ना, अगर फर्नीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें, फर्नीचर के पॉइंट, तो प्रोमिजर कौन है? अदील। अदील ने फर्नीचर डिलीवर करना है, अदील प्रोमिजर है, और प्रोमिजी कौन है? बाबर, जिसको फर्नीचर डिलीवर किया जाना। और अगर कैश के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो बाबर प्रोमिजर है और अदील प्रोमिजी है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे आप एग्री करते हैं दोनों पार्टीज के दरमियान में वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हो गया, सोशल एग्रीमेंट तो नहीं है, रिलीजियस एग्रीमेंट तो नहीं, नहीं। सब्सिक्वेंटली उसके बाद Adeel refuses to sell the furniture. Adeel ने इनकार कर दिया कि वो फर्नीचर अब नहीं बेचेगा। देखिए, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद जब एक पार्टी इनकार कर दे उसे पूरा करने से, इसे कहा जाता है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, ठीक है, B R E A C H, breach of contract, contract तोड़ा गया। और जिस पार्टी ने कॉन्ट्रैक्ट, जो पार्टी कॉन्ट्रैक्ट तोड़ती है ना, फिर लॉ कहता है कि दूसरी पार्टी को हर्जाना अदा करो, तुम्हारे इस कॉन्ट्रैक्ट तोड़ने की वजह से दूसरी पार्टी को जो नुकसान हुआ उसे हर्जाना अदा करो। बहरहाल Adeel refuses to sell the furniture, Adeel ने कहा मैं फर्नीचर सेल नहीं करूंगा। Can Babar take any action against Adeel? क्योंकि दोनों के दरमियान में वैलिड कॉन्ट्रैक्ट हो चुका था। अब बाबर अदील के खिलाफ एक्शन ले सकता है, वो कोर्ट में केस फाइल करके डैमेजेस क्लेम कर सकता है। डैमेजेस, डैमेजेस का मतलब क्या है? हर्जाना, हर्जाना क्लेम कर सकता है। ए क्लियर, इसमें कोई प्रॉब्लम? आगे चलते हैं। B, Adeel invites Babar to dinner, Babar accepts the invitation but fails to turn up. Babar invitation को एक्सेप्ट कर लेता है लेकिन वो आ नहीं पाता। क्या ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट है? क्यों नहीं है? सोशल एग्रीमेंट है दोनों के दरमियान। इसमें क्या चीज मिसिंग है?
Intention to create legal relationship. इसमें सोशल एग्रीमेंट्स में intention to create legal relationship normally unless agreed parties. लेकिन चूंकि क्वेश्चन में उसने कुछ नहीं बताया हुआ कि पार्टी ने एग्री किया था कि अगर तुम नहीं है तो मैं तुम्हारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई करूंगा। आप बाज़ औक़ात आपने ये लाइन लिखी हुई देखी होगी कि कानून इदारा कानूनी चाराजोई का हक महफूज रखता है, इस तरह की लाइन बाज़ औक़ात ये basically intention to create legal relationship को शो करने के लिए लिखी जाती है। क्या उसने दिल ने कहा कि अगर तुम ना आए तो मैं तुम्हारे खिलाफ कानूनी कार्रवाई का हक महफूज रखता हूं? नहीं कहा। तो intention to create legal relationship नहीं है। ये बात समझ आई? आगे discuss the type of offer. अच्छा, ये चीज मैंने आपको शायद लेक्चर के दौरान में बता दी थी कि आपको 100% कंसेप्ट अगर क्लास में समझ आ गया ना और आपने रीड कर लिया और सबको समझ आ गया, तब भी आपको 100% नहीं, सिर्फ समझिए कि 50% कंसेप्ट समझ आया। असल कंसेप्ट समझ आता है जब आप केस स्टडीज को अटेम्प्ट करते हैं, माइंड चल रहा होता है और डिफरेंट प्रोविजन जहन में आ रही होती हैं। असल आपकी प्रैक्टिस, असल आपका नॉलेज टेस्ट होता है जब आप केस स्टडीज को अटेम्प्ट कर रहे होते हैं। तो याद रखिएगा हमेशा आपने जिस कंसेप्ट में केस स्टडीज को अटेम्प्ट नहीं ना किया, वो उस कंसेप्ट कभी भी आप सही तरीके से नहीं समझ पाए। तो केस स्टडीज आपने हर कंसेप्ट के बाद लाजमी करनी है और कोशिश यही करनी है ज्यादा से ज्यादा केस स्टडी रिटन फॉर्म में करें। Next, discuss the type of offer in following cases. अब मैं बहाने से कुछ रिवीजन भी करूंगा, ठीक है, कुछ प्रीवियस कंसेप्ट भी आपसे पूछ लूंगा, आपकी भी रिवीजन हो जाएगी, और अगर कोई स्टूडेंट छुट्टी पे था तो उसकी भी थोड़ी बहुत कंपनसेशन हो जाएगी। लेकिन याद रखें ये क्विक रिवीजन होगी। टाइप ऑफ ऑफर, भाई प्रीवियस क्लास में नहीं थे ना? थे? अच्छा बताइए कितनी तरह की ऑफर हमने डिस्कस की थी? तीन तरह की, specific, general, counter. Specific offer कौन सी है? स्पेसिफिक पर्सन को दी जाए। जनरल ऑफर कौन सी है? जो पब्लिक एट लार्ज को दी जाए। जनरल ऑफर का ये मतलब नहीं है कि पूरी दुनिया को देना लाजमी है, एक से ज्यादा लोगों को देना लाजमी है। मैं अगर क्लास में कोई ऑफर करता हूँ ये भी जनरल ऑफर होगी, अगर मैं पूरे शहर में लाहौर में ऑफर करता हूँ वो भी जनरल ऑफर है, पूरे पाकिस्तान में की जाए वो भी जनरल ऑफर है। तो जन, और काउंटर ऑफर कौन सी है? ऑफर के बदले में ऑफर करना, जिसे हम आम जबान में निगोशिएशन कहते हैं। कह रहे हैं बताओ कौन सा टाइप है और बताओ whether a valid contract has been created, क्या पार्टीज के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हुआ कि नहीं। One, Azam offers to buy bike from Babar for rupees 50,000, Babar accepts it. अच्छा ये ऑफर कौन सी है? जो एक्सेप्ट कर ली गई, कॉन्ट्रैक्ट हो गया create. B Azam advertised in the newspaper that he would pay rupees 50,000।
sir एक क्वेश्चन था।
जी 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 पूछिए।
सर जैसे आपने ऊपर वाले क्वेश्चन में बताया है कि जो है।
जी जी भाई पूछिए क्वेश्चन, आपकी आवाज नहीं आ रही। चलिए थोड़ी देर के बाद दोबारा पूछ लीजिएगा, अभी इस क्वेश्चन को हम कंप्लीट कर लेते हैं। Azam advertised in the newspaper that he would pay rupees 50,000 to anyone who traces his dog. To anyone who traces his dog. General. Babar, who knew about the reward, who knew about the reward, traced that dog and sent a message to Azam that he had found his dog. Valid contract हो गया। क्या अब ये आजम, ये किसने ढूंढा था? बाबर। बाबर क्या प्राइस का हकदार है? बिल्कुल है। क्लियर जी? हाइब्रिड में अगर कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लीजिए भाई।
नहीं क्वेश्चन था उनका। जी देखिए, केस स्टडी को लिखने का तरीका क्या है, इसका एक बाकायदा तरीका है जो मैंने आपको सिखाना है, लेकिन अभी नहीं सिखा रहा। अभी मैं चाह रहा हूं आप समझे सिर्फ, अभी केस स्टडी को सिर्फ समझे। जी जी भाई एक मिनट आपकी तरफ आ रहा हूं। अभी आप केस स्टडी को सिर्फ समझिए कि केस स्टडीज है क्या, इसका आंसर क्या है, अब इसको लिखना कैसे है ये मैं अभी आपको नहीं सिखा रहा। आपको जो समझ में आता है वो लिख ले, आपको जो भी समझ में आता है ना रिटन प्रैक्टिस करते हुए आप वो लिख ले, कोई इशू नहीं है। वैसे जब आप सोल्यूशन को पढ़ रहे होंगे ना तो इनडायरेक्टली फॉर्मेट सीख रहे होंगे, लेकिन अभी मैं चाहता हूं आप कम से कम, क्योंकि अभी मैं आपको प्रेजेंटेशन की तरफ ले गया ना तो आपकी अंडरस्टैंडिंग पे थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। अभी दो तीन हफ्ते आप सिर्फ यही पहचानना सीखेंगे कि ये केस स्टडी का क्वेश्चन है, ये रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, ये केस स्टडी का क्वेश्चन है, ये रिप्रोडक्शन का क्वेश्चन है, और ये केस स्टडी में इसका आंसर ये होगा। प्रेजेंट कैसे करना है वो मेरी जिम्मेदारी है, मैंने सिखाना जरूर है, लेकिन अभी नहीं, अभी आप उसकी तरफ ना सोचें, ठीक है जी। जी हाइब्रिड में कोई क्वेश्चन हो तो पूछ लें।
सर क्वेश्चन था कि अब जैसे आपने पहले बताया कि स्पेसिफिकली होती है स्पेसिफिक डेफिनेट के लिए और जनरल है नॉर्मली दो से ज़्यादा के लिए।
जी जी।
और जैसे सर हम जैसे कभी क्लास में बैठे हैं, अब क्लास में रैंडमली आप कहते हैं कि कुछ स्टूडेंट जो डॉक्टर्स हैं उनके लिए है, तो ये स्पेसिफिकली में जा रहा है या जनरल?
नहीं, ये जनरल में जाएगी। जैसे अगर मैं ये क्लास में ये कहता हूँ कि ऐसे स्टूडेंट जिन्होंने इससे पहले एफएससी करके आए हैं, ये ऑफर उनके लिए है, तो क्लास में सारे स्टूडेंट एफएससी बैकग्राउंड से नहीं है, लेकिन जो एफएससी बैकग्राउंड से हैं वो एक से ज्यादा है, ठीक है। तो ये जनरल ऑफर होगी, इनमें से जो जो स्टूडेंट भी एफएससी करके आए वो इस ऑफर को अवेल कर सकता है।
सर लेकिन स्पेसिफिक में भी तो पर्सन और पर्सन साइड में बैठे हैं।
नहीं, स्पेसिफिक में हाँ जी, अगर मैं खुद से ये कह देता हूं कि मिस्टर ए या बी, इन दोनों में से कोई भी एक्सेप्ट कर सकता है। स्पेसिफिक में मैं फिर नेम स्पेसिफिक करूंगा, नेम जी।
और अगर दोनों एक्सेप्ट कर सकती है, अगर दोनों एक्सेप्ट करते हैं।
असल में ये जो पर्सन्स का है ना वो होता है नॉर्मली बाज़ औक़ात उसके कोई लीगल रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं, ये उसके लिए वर्ड यूज किया गया। अच्छा, एक कंपनी उसने अपना, ये रियल केस है, अपना एक, अ, था कोई पाउडर, बेबी पाउडर जो था वो लॉन्च किया और कहा कि जो जो हमारे कस्टमर इस पाउडर को बाय करते हैं और उनको अगर कोई भी साइड इफेक्ट हुआ तो कंपनी उनको सारे मेडिकल बिल को कंपनसेट करेगी और साथ में फिफ्टी थाउजेंड पे भी करेगी। अब ये कंपनी की तरफ से एक ऑफर है। अब बताइए ये जनरल ऑफर है कि स्पेसिफिक ऑफर है? ये जनरल ऑफर है और ये हर उस बंदे के लिए, हर वो बंदा इस ऑफर को एक्सेप्ट कर रहा है जो इस स्टेटमेंट को सुनने के बाद उनका पाउडर बाय कर रहा है, ठीक है। तो ये जनरल, हालांकि सारी सोसाइटी बाय नहीं करेगी, या जो सोसाइटी बाय करेगी उसमें से सबको साइड इफेक्ट्स नहीं होंगे, लेकिन जिस जिसको भी होंगे वो क्वालिफाई कर जाएगा इनके प्राइस के लिए, जो भी इन्होंने अनाउंस किया। जी
सर ये जिस तरह क्वेश्चन नंबर टू का सेकंड पार्ट है सर, इसमें अगर उसको डॉग मिल जाता लेकिन वो बाद में मतलब उसको पता बाद में चलता तो फिर तो उसको प्राइस ना मिलता।
जी, सेकंड क्वेश्चन में उन्होंने कहा कि अगर उसे डॉग पहले मिल जाता, प्राइस का पता बाद में चलता, तो क्या फिर वो प्राइस का हकदार होता? इसका जवाब है नहीं, क्योंकि उसके पास ऑफर ही नहीं होती। जब ऑफर ही नहीं होती उसके पास कम्युनिकेट हुई तो एक्सेप्ट कैसे कर सकता, और जब एक्सेप्ट ही नहीं किया तो कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं हो सकता।
सर मतलब काम होने से पहले ऑफर।
बिल्कुल काम होने से पहले ऑफर की टर्म्स पता होनी चाहिए सर, ऑफर के बारे में इंफॉर्मेशन होनी चाहिए।
Question 3, Amjad offers to sell his Suzuki Mehran 2008 model to Habib for rupees 450,000. Is this a valid offer? बिल्कुल वैलिड ऑफर, कोई प्रॉब्लम नहीं जी। हाँ जी बिल्कुल सर्टन है, कम्युनिकेट कर दिया। अच्छा अब केस स्टडी के पॉइंट ऑफ व्यू एक चीज सुन लें। ऑफर के एसेंशियल्स हमने पढ़े थे, जरा वन बाय वन बताइए कौन कौन से एसेंशियल्स थे। टू परसेंट, टू परसेंट है, ओके। फिर नहीं, वन बाय वन जी।
To create legal relationship.
Intention to create legal relationship, वो चूंकि ये कमर्शियल एग्रीमेंट है तो intention to create legal relationship है इसमें। इसके बाद नेक्स्ट, ऑफर में भी कंडीशनल। अच्छा यहाँ पे जो कोई कंडीशन में भी हो सकता है, हो सकता है ना हो, यहाँ पे उसने कोई कंडीशन अटैच की है नहीं की, ठीक है, ये एसेंशियल भी पूरा हो गया। और कम्युनिकेटेड टू ऑफरी, क्या ऑफरी को कम्युनिकेट हो गई है, ये एसेंशियल भी पूरा। सर्टन एंड डेफिनेट, क्या सर्टन है, अमाउंट वगैरह सब बिल्कुल। तो इसमें एसेंशियल्स पूरे हो रहे हैं। ये बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि किसी केस स्टडी में अगर पांच एसेंशियल ना किसी चीज के, ये गौर से, ये असूल है, रूल बता रहा हूँ आपको, ये सिर्फ इस चैप्टर के लिए, चैप्टर के लिए। बाज़ औक़ात किसी चीज के एसेंशियल्स होते हैं ना तो केस स्टडी में सारे के सारे एसेंशियल्स पूरे हो रहे होते हैं, जैसे ये केस है, तो हम क्या कहेंगे इसमें, ये चीज ठीक है, ये चीज ठीक है। बाज़ औक़ात केस स्टडी में चार एसेंशियल्स पूरे हो रहे होते हैं, एक पूरा नहीं हो रहा, एक के बारे में कह रहा होता है ये नहीं है, तो हम क्या कहेंगे, ये सही नहीं है, क्योंकि एसेंशियल्स एक भी मिसिंग हो ना तो इसका मतलब है वो चीज नहीं रहती। ऑफर के एसेंशियल एक भी मिसिंग, एक नहीं होगा। बाज़ औक़ात, अब ये बहुत अहम पॉइंट है, गौर से सुनिएगा। बाज़ औक़ात पांच, पांच एसेंशियल है, अगर पांच के पांचों पूरे तो ओके, पांच एसेंशियल्स है एक भी नहीं पूरा हो रहा तो not okay. पांच एसेंशियल्स हैं, चार क्वेश्चन में पूरे हो रहे हैं, एक के बारे में क्वेश्चन साइलेंट है,
और एज्यूम करेंगे कि
क्वेश्चन, क्वेश्चन में उसका जिक्र ही नहीं कि पूरा हो रहा है कि नहीं हो रहा, क्या करेंगे
एज्यूम करें पूरा है।
वो ठीक, आपके पास दो ऑप्शन हैं, या तो ये ऑप्शन है कि आप ये कह लें कि if fifth condition is also fulfilled तो ये ओके है, if fifth condition is not fulfilled तो ये ना, या तो दोनों सिचुएशन कवर कर लें, या ऑप्शन ये है कि एज्यूम करें फिफ्थ कंडीशन पूरी हो रही है, क्योंकि अगर फिफ्थ कंडीशन में कोई मसला हो ना तो वो हमें बता रहा हो, उसने नहीं बताया इसका मतलब है फिफ्थ कंडीशन पूरी हो, ये जहन में रखिएगा। यानी क्लियर वायलेशन होना कंडीशन की और बात है और क्वेश्चन में एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन होना और बात है। क्लियर वायलेशन हो रही है तो आप एज्यूम नहीं कर सकते, आप कहेंगे ये नहीं है, गलत है। लेकिन अगर क्वेश्चन में इंफॉर्मेशन एब्सेंट है तो आप एज्यूम कर सकते हैं कि it is assumed fifth condition is also met, ये ठीक है। ये बात समझ आई जो बताना चाह रहा हूं मैं, ठीक है। तो यहां पे अगर फर्ज कीजिए कि एक दो ऑफर के एसेंशियल्स के बारे में वो साइलेंट भी होता तो हम क्या एज्यूम करते हैं, ठीक। लेकिन अगर वो क्वेश्चन में कहता कि फॉर रुपीज फोर फिफ्टी थाउजेंड और फॉर रुपीज फाइव हंड्रेड थाउजेंड, या साढ़े चार लाख की ले लो या पांच लाख की, फिर हम कहते हैं सर्टन नहीं है, फिर वो क्लियर वायलेशन होती है वो सर्टन टर्म्स एंड कंडीशन की, इसमें आप अजम्पशन नहीं ले सकते थे। फिर क्लियर हो? अगर प्राइस बताता ही ना
तो फिर
तो हालांकि उसे बता नहीं बताया तो फिर क्या हम कहते हैं वैलिड है?
नहीं सर।
नहीं, अगर ये कहता Amjad offers to sell his Suzuki Mehran model to Habib, price का जिक्र ही ना करता, तो फिर रीजनेबल, फिर हम एज्यूम करते कि रीजनेबल प्राइस है और कहते ओके ठीक है। वो सिचुएशन एब्सेंस बताना चाह रहा हूं, एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन में आपने अजम्पशन लेनी है, लेकिन जब क्लियर इंफॉर्मेशन हो तो अजम्पशन नहीं, उसके मुताबिक डिसीजन करना है। ये मैं आगे मजीद, अभी तो सिर्फ रूल आपके साथ शेयर किया, आगे इसकी एप्लीकेशन आएगी मजीद, बार बार ये रूल आपके साथ शेयर करूंगा जी।
सर इधर फोर फिफ्टी थाउजेंड है, इधर इधर अगर ट्वेंटी थाउजेंड लिखा होता तो हमारी वैलिड थी क्या?
हाँ, अब ये एक और सवाल है। उन्होंने कहा सर मेहरान कार है, ये ड-, साढ़े चार लाख की बेच रहा है, चलो ठीक है तकरीबन देते हैं। अगर इधर लिखा होता फॉर रुपीज ट्वेंटी थाउजेंड, क्या फिर ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होता, वैलिड ऑफर होती?
ऑफर दी हुई है।
गाड़ी पांच लाख वाली है तो बीस हजार।
ऑफर उन्होंने सर उस तरह की है ना, प्राइस नहीं
अब एक और रूल सुन, क्या कह रहे हैं भाई? हाँ आपस का मामला, ठीक, हाँ बिल्कुल आपस का मामला। लॉ भी यही कहता है कि इनका आपस का मामला है ला, लेकिन दूसरे अल्फाज में कहता है कुछ, कहता है कंसिडरेशन होना जरूरी है, कंसिडरेशन एडिक्वेट होना जरूरी नहीं है। नहीं बात समझ आई? कंसिडरेशन होना जरूरी है, कंसिडरेशन एडिक्वेट होना जरूरी नहीं है। दस लाख की चीज आप फ्री में किसी को बेच रहे हैं, दे रहे हैं, ये एग्रीमेंट नहीं है सही, लेकिन दस लाख की चीज दस रुपए में बेच रहे हैं, ला कहता है ये एग्रीमेंट वैलिड समझेंगे हम। कंसिडरेशन होना जरूरी है, कंसिडरेशन एडिक्वेट होना जरूरी नहीं है। ठीक है, आगे चलते हैं जी। मॉडल ना तो कोई मसला नहीं है, फिर भी हम ये देखिए मॉडल ना बताता, वो सिर्फ ये बताता है कार, तो फिर भी ठीक है, कोई एसेंशियल वायलेट तो नहीं हो रहा। एब्सेंस एंड एब्सेंस ऑफ इंफॉर्मेशन है कि उसने कर, तो हम कहते हैं ठीक है ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। लेकिन अगर कहता कि उसके पास दो मॉडल हैं और उसने मेंशन नहीं किया कौन सा मॉडल, फिर हम कहते कि इसमें सर्टेनिटी नहीं है। अगर वो सिर्फ ये कि एक कार, तो इसका मतलब उसके पास एक ही कार होगी जो बेच रहा है। लेकिन अगर क्वेश्चन में क्लियरली कह दिया दो गाड़ियां हैं और मेंशन नहीं कर रहा कि ब्लैक बेच रहा है कि व्हाइट, किसकी ऑफर है, तो फिर हम कहते हैं ये सर्टन नहीं है, ये वैलिड ऑफर नहीं है। बात समझ आई? Next, Salman purchased a horse from Irfan and promised to buy another if the first one proves lucky. Salman एक घोड़ा खरीदा इरफान से और कहा कि मैं दूसरा भी खरीदूंगा अगर पहले वाला लकी साबित हुआ।
नहीं, सर्टन एंड डेफिनेट नहीं है।
कंडीशन, कंडीशन, चले कंडीशन है इफ की, ठीक है। Salman refuse to buy the second horse, Salman ने दूसरा घोड़ा खरीदने से इनकार कर दिया। Can Irfan, Irfan enforce this agreement? क्यों इन्फोर्स नहीं कर सकता? कंडीशन तो है लेकिन कंडीशन अनसर्टन है। ये कैसे पता चलेगा कि कोई चीज लकी है कि नहीं?
जी
कैसे पता? ये नहीं पता चल सकता ना, ये तो वेग स्टेटमेंट है। एक केस स्टडी में आई कि आपने पता क्या पूछा? उसने कहा एक बंदा दूसरे के पास गया जॉब के लिए, उसने कहा हाँ भाई काम करूंगा, पैसे कितने मिलेंगे? उन्होंने कहा एक लाख रुपया महीना। क्या ये वैलिड एग्रीमेंट है? है। दूसरे केस में उसने कहा तनख्वाह क्या मिलेगी? उसने कहा तनख्वाह इतनी होगी कि तुम खुश हो जाओगे। बाज़ औक़ात ऐसे होता है, खुश हो जाओगे तुम। अब बताइए ये जो है कि you will be happy, क्या ये सर्टन है? नहीं, ये हैप्पी होना, लकी होना, ठीक है, ये कोई सर्टन फीलिंग्स नहीं होते, इसीलिए इसमें अनसर्टेनिटी है। अनसर्टेनिटी होने की वजह से ये वैलिड ऑफर नहीं है। वैलिड ऑफर नहीं है तो कॉन्ट्रैक्ट भी नहीं है।
ऑफर सर्टन नहीं है कि कंडीशन सर्टन
कुछ भी कह ले, कंडीशन सर्टन है, कंडीशन सर्टन ना होने की वजह से ऑफर भी सर्टन नहीं है, ठीक है, नहीं इससे फर्क नहीं पड़ेगा। आपने सिर्फ ये जहन में, ये सोल्यूशन में लिखना है कि लकी होना सर्टन नहीं है, ठीक है, इसमें अनसर्टेनिटी है, ऑफर की टर्म्स एंड कंडीशन सर्टन नहीं है। Next is a valid contract created on the basis of following offers. पहली offer, Mohsin says to Noor that he is willing to sell his motorcycle to him for rupees 20,000.
Specific offer है वैलिड
क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? बिल्कुल वैलिड है, कमर्शियल कॉन्ट्रैक्ट है, वैलिड है। B, a shoe shiner starts shining one's shoes without being asked to do so.
Valid contract अगर वो बताना लेकिन
कहा नहीं, लेकिन उसके कहे बगैर उसने उसके जूते साफ कर दिए। ये उसकी तरफ से इंप्लाइड ऑफर है, इंप्लाइड ऑफर है।
जी सर
अच्छा, अब इसमें अगर दूसरा बंदा चुप करके शूज जूते पॉलिश करवा लेता है तो क्या कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा?
तो एक्सेप्टेड
हाँ, ये जिस तरह इसका करीब आके जूते साफ करना इंप्लाइड ऑफर है, उसी तरह दूसरे बंदे का जूते पॉलिश करवाना चुप करके इंप्लाइड एक्सेप्टेंस है, इंप्लाइड एक्सेप्टेंस है। उसका कंडक्ट ये शो करवा रहा है ना कि हाँ ठीक है करते जाओ। अगर जूते साफ करवा के दूसरा बंदा कहे मैंने तुम्हें थोड़ी कहा था, वो कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं, मैंने कोई पैसे नहीं देने, तो लॉ कहता है नहीं, एग्रीमेंट हो गया, दोनों पार्टीज के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, एक ही इंप्लाइड ऑफर थी, दूसरे की इंप्लाइड एक्सेप्टेंस थी, तो बी में कॉन्ट्रैक्ट हो गया, एग्री करते हैं। सी, हाँ, इसमें कंसिडरेशन का जिक्र नहीं हुआ, तो कंसिडरेशन क्या होगी? Reasonable, reasonable. C, Arsalan offers to sell his furniture to Amjad for rupees 250,000 on the condition that advance payment is made within 3 days of the offer. अब ये कंडीशन अटैच कर दी उसने, ये कंडीशनल ऑफर होगी ना, ठीक है। तो अगर इसमें उसने बताया अमजद ने क्या किया है,
सर एक्सेप्टेंस नहीं हुई तो ये कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा। ये सी
हाँ, अमजद के बारे में उसने कुछ नहीं बताया हुआ, ठीक है।
यस
तो ये कंडीशनल ऑफर है, अगर अमजद इसको एक्सेप्ट कर लेता है तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा, अगर अमजद एक्सेप्ट कर ले इसको तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा, और उसे 3 दिन के अंदर अंदर एडवांस पेमेंट करनी होगी।
लेकिन सर अगर वैलिड बेसिस ऑफ ऑफर्स पूछा सर क्वेश्चन तो ये वैलिड होगा सिर्फ ऑफर
हाँ जी, इस ऑफर की बेस पे कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो सकता है प्रोवाइडेड अमजद एक्सेप्ट कर ले और तीन दिन के अंदर अंदर पैसे डिपॉजिट करवा दे। अगर अमजद तीन दिन के अंदर पैसे डिपॉजिट करवा देता है तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट।
तो ये वैलिड
नहीं सर, मैं ये कह रही हूँ कि क्वेश्चन
आप कह रही हैं कि एज ऑन इस वक्त ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं है। हाँ ठीक है, मैं भी ये कह रहा हूं क्योंकि अभी उसने बताया ही नहीं कि अमजद का क्या जवाब है, अमजद का क्या जवाब है। बिल्कुल एज ऑन, लेकिन हम क्वेश्चन को सिर्फ यहीं पे तो नहीं छोड़ सकते कि जी ये अभी सिर्फ ऑफर उस तक पहुंचाई गई है, हमें उधर अमजद को भी तो डिस्कस करना चाहिए इसमें। अगर अमजद इस ऑफर को अगर अमजद विद इन थ्री डेज ये कंडीशन पूरी कर लेता है और within three days advance deposit करवा देता है तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। अगर Amjad within three days advance deposit नहीं करवाता ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा।
सर हम पूरा आंसर उस ऐसे लिखेंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसे लिखना, ठीक है। आप ये नहीं लिख सकते कि there is no valid contract because response of Amjad is not given in the question, ये भी जहन में आ सकता है। लेकिन यहाँ पे हमें इसको डिस्कस करना चाहिए, अमजद का पॉइंट ऑफ व्यू ऑप्शन डिस्कस करनी चाहिए कि अगर वो कंडीशन पूरी कर ले वैलिड हो जाए। अच्छा, अगर अमजद जवाब में कहे कि थ्री डेज नहीं सेवन डेज में मैं डिपॉजिट करवाता हूं तो फिर काउंटर ऑफर होगी। आपका कोई क्वेश्चन था?
सर मैं ये कह रही हूँ कि ऊपर स्टेटमेंट लिखी है ना, is a valid contract created on the basis of following offer, तो इसमें सिर्फ ऑफर होना जरूरी है, एक्सेप्टेंस होना
नहीं, एक्सेप्टेंस होना भी जरूरी, डेफिनेटली ऊपर लिखा हुआ।
सर फर्स्ट ए में भी, भी तो एक्सेप्टेंस नहीं है।
सर
सर ए में भी तो एक्सेप्टेंस।
आप इस स्टेटमेंट को ना, जी जी मैं अभी हाइब्रिड की तरफ आ रहा हूं, आप इस स्टेटमेंट को ऐसे कर लीजिए, can a valid contract on the be created on the basis of following, can a valid contract be created on the basis of following, इस, इस तरह कर ले स्टेटमेंट को।
yes sir.
लेकिन उसकी वैसे इंटेंशन यही थी जो मैं आपके साथ शेयर कर, ठीक है ठीक है, इसको यूं कर ले, can a valid contract be created on the basis of following.
सर सिंपल सर के साथ से है।
Ji hybrid में कोई क्वेश्चन है तो पूछिए।
सर एक क्वेश्चन था पार्ट सी में जब आपने बताया कि कंडीशनल ऑफर थी, हमें नहीं पता कि कंडीशन मैट होगी कि नहीं होगी, तो मतलब हमें जब भी आंसर करना है तो प्रिजम्पटिव बेस्ड असम्पशन देनी है, मतलब फ्यूचर बेस्ड।
जी बिल्कुल बिल्कुल, आप लिखेंगे अजम्पशन की बेस के बेस पे। अच्छा, अजम्पशन का मतलब है इफ, इस तरह लिखना, if Amjad deposits advance payment within three days it will be valid contract. ये जो आपने इफ लिखते हैं ना, इफ, ये अजम्पशन को ही शो करवा रहा है। जी क्लियर हुआ जी?
Yes sir.
Next, the Azam wrote to Babar to sell his book, adding that if he did not reply within 5 days, the offer would be considered accepted. Babar did not reply. अच्छा, ये एक बड़ा इशू है लॉ का कि वो उसे कहता है कि भाई अगर आप 5 दिन के अंदर आपकी तरफ से जवाब नहीं आया तो मैं ये मानूंगा कि आपके ऑफर एक्सेप्ट हो गई। हाँ, ऐसे तो नहीं होता बिल्कुल। लॉ ये कहता है कि ऑफर जो है ना, ऑफर, इसमें नेगेटिव कंफर्मेशन नहीं होनी चाहिए। नेगेटिव कंफर्मेशन, नेगेटिव कंफर्मेशन शायद आपकी बुक में कंडीशन उसने नहीं लिखी हुई, पहले हुआ करती थी अपने। नेगेटिव कंफर्मेशन आपको बता, अच्छा एक चीज और जहन में आ गया, बल्कि अच्छा हुआ इस क्वेश्चन से एक कंसेप्ट जहन में आ गया। आपको पता है आपका सिलेबस वक्तन फवक्तन चेंज होता रहता है, खास तौर पे लॉ के सब्जेक्ट्स में, ठीक है।
और एक है आपका टेक्स्ट और एक होते हैं उसके क्वेश्चंस, पास्ट पेपर के क्वेश्चंस। पास्ट पेपर के क्वेश्चन भी आपकी प्रैक्टिस में शामिल है, ये भी आपको पता है। समटाइम ऐसा होता है कि जब सिलेबस यानी टेक्स्ट चेंज होता है ना, तो उससे रेलिवेंट क्वेश्चन भी चेंज हो जाना चाहिए असूली तौर पे, मान लेना इस चीज़ को। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसे होता है कि सिलेबस में से कोई कंसेप्ट निकल गया, लेकिन जो पास्ट पेपर में उस कंसेप्ट की बेस पे क्वेश्चन है ना, वो बुक में शामिल होता है। ये समटाइम्स होता है, मतलब बहुत ज़्यादा नहीं होता। यूँ समझ लीजिए कि सौ क्वेश्चन है तो पाँच या छः क्वेश्चन में इस तरह का मसला होगा, लेकिन इस तरह का मसला होता है। असल में होना यह चाहिए कि सारे कंसेप्ट्स और सारे पास्ट पेपर जो आपको बुक में दिए जाते हैं आई कैप की बुक में, वो सारे इंटीग्रेटेड होने चाहिए। अगर कोई नया कंसेप्ट ऐड हुआ है तो उसका पास्ट पेपर भी ऐड होना चाहिए, और अगर कोई कंसेप्ट सिलेबस से डिलीट हुआ है तो उससे रिलेटेड पास्ट पेपर भी डिलीट हो जाने चाहिए। अब होता क्या है, जो मेरा एक्सपीरियंस है, मैं भी गलत हूँ, मेरा अपना जाती एक्सपीरियंस है, होता यह है कि जब कोई कंसेप्ट नया ऐड होता है ना, उसके पास्ट पेपर तो ऐड हो जाते हैं क्योंकि वो पता, लेकिन जब कोई कंसेप्ट डिलीट होता है ना, तो शायद ये वैल्यूएट करना मुश्किल हो जाता है कि ये कंसेप्ट कौन कौन से क्वेश्चन में अप्लाई हुआ है, तो कुछ क्वेश्चंस में ये कंसेप्ट रह जाता है। अब मुझे ये बताइए एज टीचर मुझे क्या करना चाहिए? क्या मुझे उस कंसेप्ट को बुक में शामिल करना चाहिए? बुक में शामिल करना चाहिए। मेरे कुछ स्टूडेंट कह रहे करना चाहिए, कुछ कह रहे नहीं करना चाहिए। ठीक, अच्छा, मैंने नहीं किया, नहीं किया, लेकिन उससे रिलेटेड अगर कोई पास्ट पेपर का क्वेश्चन मौजूद है, वो क्वेश्चन आई कैप की बुक में भी मौजूद है, क्या वो मुझे करवाना चाहिए? असूली तौर पे आई कैप को इसके ऊपर कोई क्वेश्चन टेस्ट नहीं करना चाहिए, लेकिन चूंकि किताब के अंदर क्वेश्चन होता है और अगर स्टूडेंट से कहा जाए ना कि ये क्वेश्चन ये इसका कंसेप्ट सिलेबस से निकल गया, आपने नहीं करना, तो स्टूडेंट शक शुबे में रहता है कि टीचर ने पूरी तैयारी नहीं करवाई। आई कैप की किताब में है, हो सकता है कि आ जाए। इसीलिए हम भी ये कहते हैं ठीक है, जहाँ पे इतना नाइन्टी फाइव परसेंट कंसेप्ट पढ़ाते हैं वहाँ पे फाइव परसेंट ये भी पढ़ा लेते हैं। तो बाज़ औक़ात ऐसा होगा कि कोई कंसेप्ट किताब में आपको नजर नहीं आएगा। अब इसमें मैंने क्या किया है, मैंने लिखत में उस कंसेप्ट को नहीं इंक्लूड किया बुक में, लेकिन प्रैक्टिस में वो क्वेश्चन भी प्रैक्टिस करेंगे और वो कंसेप्ट भी मैं जबानी कलामी आपको बता दूंगा। ठीक है। अच्छा, वैसे मैं आपसे ओपिनियन ले रहा हूं, बताइए अगर फर्ज कीजिए कोई ऐसा कंसेप्ट है जो आई कैप की बुक में नहीं है, लेकिन आई कैप की बुक के क्वेश्चंस में वो कंसेप्ट यूज हुआ है, क्या उसे बुक में शामिल होना चाहिए? कितने स्टूडेंट्स का ख्याल आना चाहिए? हाथ उठाइए जरा, मैं आइंदा इस वोटिंग को कंसिडर करूंगा बुक बनाते हुए। और कितनों का ख्याल है कि नहीं होना चाहिए, क्लास में जबानी कलामी बता देना चाहिए एक्स्ट्रा कंसेप्ट? ये वाले ज्यादा है वैसे, चलो ठीक है। तो अब ये कंसेप्ट भी मैं आपको क्लास में जबानी कलामी बताने लगा। ये कौन सा है? नो नेगेटिव कंफर्मेशन। कंसेप्ट क्या है? मैंने इनसे कहा नो, लिखे नो नेगेटिव कंफर्मेशन, बल्कि इस ये मुश्किल हो गया, ये भी लिख लें वैसे नो नेगेटिव कंफर्मेशन, इसके साथ इसका आसान वर्जन लिख लें, silence is not acceptance, silence is not acceptance, silence can never be acceptance. भाई समझ आया?
कि अगर किसी पार्टी को आपने ऑफर की है और वो पार्टी साइलेंट रहती है, आप इससे ये नतीजा कभी भी नहीं निकाल सकते कि उसकी तरफ से एक्सेप्टेंस है और वैलिड कॉन्ट्रैक्ट हो गया। इसी को नो नेगेटिव कंफर्मेशन भी कहते हैं कि अगर आपने जवाब ना दिया, नो नेगेटिव कंफर्मेशन का मतलब क्या, अगर आपने ना ना की, अगर आपने ना ना की तो मैं समझूंगा हाँ है। ये है नो नेगेटिव कंफर्मेशन। ऐसे नहीं होता, ऐसे नहीं होता। हाँ, खामोशी, साइलेंस is not acceptance, ये जहन में रखिएगा। अच्छा, अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या कह रहा है, क्वेश्चन को साइड पे लगा लूं फिर आपकी तरफ। क्या कह, आजम ने बाबर से कहा कि अगर तुमने पांच दिन में रिप्लाई नहीं किया मैं समझूंगा तुम्हें मंजूर है। Babar did not reply, Babar ने रिप्लाई नहीं किया,
Not a valid.
Valid contract हुआ नहीं, क्यों? साइलेंस is not acceptance. ठीक है, ये ऑफर का एक फीचर था कि ऑफर इस तरह की नहीं होनी चाहिए कि जिसमें आप कहें कि अगर जवाब नहीं दिया तो मैं मंजूर कर समझूंगा, ओके। हाँ, अब उसमें ये कह रहे हैं sir, B part, a shoe shiner start shining, shoe shiner ने भी तो जूते पॉलिश करने, और वो बंदा साइलेंट था, वो बंदा साइलेंट था, ठीक है। लेकिन याद रखें इसमें वो साइलेंट तो रहा, लेकिन उसने अपने कंडक्ट से एक्सेप्टेंस दे दिया है। वो चुप करके सारा टाइम जूते पॉलिश कर चमकाता रहा, हैं, पॉलिश करवाता रहा। ये उसकी बाय कंडक्ट एक्सेप्टेंस है कि नहीं है? जबकि इस सिचुएशन में, इस सिचुएशन में नेक्स्ट में, इसमें तो बाय कंडक्ट भी नहीं है, बाय कंडक्ट भी नहीं है, ठीक है। तो साइलेंस is not acceptance का रूल दोनों जगह पे अप्लाई होता है। वहां पे भी शू शाइनर वाले केस में साइलेंट रहा था, एक्सेप्टेंस नहीं थी, लेकिन वहां पे उसने एक्सेप्टेंस वर्ड्स के जरिए नहीं दी, लेकिन कंडक्ट के जरिए दी है। कंडक्ट, अगर वो एक दफा भी कह देता ना कि मैं जूते नहीं पॉलिश करवाने, तो फिर ये रिजेक्शन होती, फिर वैलिड कॉन्ट्रैक्ट ना होता। जी,
दोनों बातें लिखेंगे कि अगर वो करवाता है तो फिर क्या होगा, अगर वो मना कर देता है, दोनों चीज़ें लिखेंगे।
क्वेश्चन में शू शाइनिंग वाले क्वेश्चन की बात कर रहे हैं। इनका सवाल यह है कि सर अगर शू शाइनिंग वाले क्वेश्चन में हमें वो बताता है कि एक बंदे ने आके शू शाइनिंग शुरू कर दी, ठीक है, और उस बंदे ने कुछ नहीं कहा, तो क्या हम दोनों क्वेश्चन लिखेंगे कि अगर वो पर्सन जो जूते पॉलिश करवा रहा है मना कर देता है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ, और अगर मना नहीं करता चुप करके जूते पॉलिश करवा लेता है तो कॉन्ट्रैक्ट हो जाएगा? क्या दोनों बातें लिखेंगे? अब ये ध्यान से सुनिएगा, इसका जवाब है क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन बताएगी। अभी आपने सवाल पूछा थोड़ा ट्रिकी, तो बहरहाल जवाब दे रहा हूं। अगर सवाल की इंफॉर्मेशन ये कह रही है कि शू शाइनर ने आके जूते पॉलिश करने शुरू कर दिए, बस यहां तक, इसका मतलब यह है कि अभी ये काम पूरा नहीं हुआ। अब आप दूसरी पार्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से जब जवाब देंगे ना तो यस भी दे सकते हैं, नो भी दे सकते हैं कि अगर दूसरी पार्टी नो कर देती है तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, और अगर यस कर देती है तो कॉन्ट्रैक्ट। लेकिन अगर क्वेश्चन में कहता है जूते पॉलिश हो गए, जूते पॉलिश हो, अब तो आप दोनों सूरतों में नहीं जा सकते ना, अब नो की तरफ तो नहीं जा सकते क्योंकि वो टाइम तो गुजर चुका है। अब तो चूंकि सर्विस ले ली है सारी, जूते पॉलिश हो गए तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट क्रिएट हो गया। तो आपने क्वेश्चन को आंसर करते हुए यस लिखना है, नो लिखना है, कि दोनों ये क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन बता रही होती है। लेकिन जनरल रूल जहां पे आपको कंफ्यूजन हो आप दोनों कवर कर सकते हैं, दोनों कवर कर देना बेहतर ऑप्शन है, सेफर ऑप्शन है, ठीक है, कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन को गौर से पढ़ लीजिए एक दफा, अक्सर क्वेश्चन की इंफॉर्मेशन से पता चल रहा है कि अब बात पॉइंट किस पॉइंट पे केस स्टडी और यस की तरफ जाना है कि नो की तरफ।
सर, आपने कहा कि नेगेटिव कंफर्मेशन हमारे सिलेबस में नहीं है। सर, एक कॉन्सेप्ट है कि offer can be accepted by the person to whom it is made, कि जिसको एक्सेप्ट ऑफर हुई है सिर्फ वही एक्सेप्ट, वो यहाँ पे अप्लाई हो सकता है तो क्योंकि बाबर तो हाँ, बाबर तो एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो इसलिए हम कहेंगे कि वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं है।
डी केस में यहां पे उन्होंने कहा कि सर एक ये भी थी ऑफर का एसेंशियल कि जिसको ऑफर की जाए वही एक्सेप्ट कर सकता है। यहाँ पे डी पे ये प्रोविजन अप्लाई नहीं हो रही क्योंकि यहाँ पे और कोई बंदा ही नहीं है जो एक्सेप्ट कर रहा हो। यहाँ पे बाबर ने एक्सेप्ट नहीं किया, ये ठीक है, लेकिन बाबर की जगह पे कोई दूसरा बंदा एक्सेप्ट कर रहा है, इसका कोई जिक्र नहीं है। तो ये हमें लीगल प्रोविजन यहाँ पे नहीं लिखनी चाहिए, ये बात नहीं लिखनी चाहिए। Next E, Iqbal displays goods for an auction sale, ये इनविटेशन टू ऑफर है, ऑफर नहीं है, ठीक है, इसकी बेस पे वैलिड कॉन्ट्रैक्ट, ये ऑफर नहीं है, invitation to offer. Goods were displayed in departmental store for sale and self-service system was there. One customer selected an item. ये क्या है? ये कस्टमर की तरफ से ऑफर, कॉन्ट्रैक्ट अभी भी नहीं हुआ, ये कस्टमर की तरफ से ऑफर। अगर कस्टमर ये चीज लेके काउंटर पे जाए और काउंटर क्लर्क कहे कि ये फॉर सेल नहीं है, तो ये रिजेक्शन ऑफ ऑफर है कि breach of contract? Rejection of offer. Six, Badar who is the owner of Mashhoor Associates, ये आई कैप के पास पेपर की केस स्टडी है। अच्छा, ये नीचे ना समटाइम केस स्टडी प्रैक्टिस करते हुए आपको कुछ रेफरेंस मिलते होंगे, ये रेफरेंस के बारे में बता दूं, ये I CAP CAF 4 level spring 26 question number 3 B, क्या मतलब है इसका कि ये आई कैप के पास पेपर का क्वेश्चन है, स्प्रिंग 2016 के पेपर में आया था, इसका क्वेश्चन नंबर 3 बी है। और ये आई कैप की जो लॉ की बुक है इसमें अगर आप ढूंढना चाहे तो ये चैप्टर 2 में आपको मिलेगा प्रैक्टिस क्वेश्चन नंबर 3, ठीक है। आई कैप की बुक का रेफरेंस भी दे दिया है और इसके अलावा पास पेपर का भी रेफरेंस दे दिया, अगर आप उधर से जाके पढ़ना चाहें, लेकिन जरूरत नहीं है, जाना चाहे जा सकते हैं, जरूरत नहीं। लेकिन जिस क्वेश्चन के साथ पास पेपर का रेफरेंस आ जाए ना, उस पर आपको एक्स्ट्रा अलर्ट हो जाना चाहिए कि ये अब एग्जाम लेवल का क्वेश्चन आ गया, इसको हम ध्यान से डिस्कस कर लें। Badar, who is the owner of Mashhoor Associates, sent one of his employees Aftab in search of his pet horse which had been missing for 5 days. उसका घोड़ा 5 दिन से गायब है, उसने अपने मुलाजिम आफ्ताब को भेजा कि जाओ घोड़ा ढूंढ के लाओ।
Badar advertised a reward of rupees 20,000 in a newspaper for anyone who finds his missing horse. और फिर अखबार में इश्तहार भी दे दिया कि जो भी ढूंढ के लाएगा उसे इनाम दिया जाएगा बीस हजार। कौन सी ऑफर है ये? जनरल ऑफर, शाबाश। Aftab unaware of the newspaper advertisement trace the horse. Aftab ने घोड़ा ढूंढ लिया लेकिन उसे अब उसका नहीं पता ऑफर का। Subsequently on knowing about the reward Aftab claimed it from Babar Badar. बाद में जब पता चला तो आफ्ताब ने बदर मुझे प्राइस दीजिए। क्या प्राइस मिलेगा? क्यों नहीं मिलेगा? Offer was not communicated to offeree. और कम्युनिकेशन नहीं हुई तो एक्सेप्टेंस नहीं हुई, एक्सेप्टेंस नहीं हुई तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ।
सर अगर घोड़ा वापस करने से पहले उनको मतलब घोड़ा मिल गया और पता ऑफर का चल गया तो
अगर उसे घोड़ा मिल गया और अभी ऑफर का नहीं पता चला, घोड़ा मालिक को देने से पहले ऑफर का पता चल गया, तो याद रखें चूंकि जो उसने एक्शन लिया है वो पहले कर चुका है, कर चुका है, ऑफर कम्युनिकेट हुई उस वक्त जब वो एक्ट कर चुका था, तो उसके बाद उसको वो प्राइस नहीं मिलेगा।
सर ओनर को तो नहीं पता ना कि
ठीक है, हाँ, ओनर को लॉ ये कहता है। अब यहाँ पे डिस्प्यूट राइज होता है प्रैक्टिकली, वो नौकर कभी बताएगा ही नहीं है कि भाई मैंने पहले ढूंढा था, वो तो कहेगा मुझे ऑफर पता चली थी, मैंने बाद में जोर लगाया और फिर इसको ढूंढा, कभी बताएगा नहीं। लेकिन ये वकीलों के मसले मसाइल होते हैं, वो कोर्ट में कैसे इसको प्रूव करते हैं। लॉ क्या कहता है कि जिस वक्त उस बंदे ने काम किया, अगर उस वक्त उसे ऑफर का पता था जिस वक्त वो एक्शन कर रहा था, तो फिर उसे प्राइस मिलेगा, वरना प्राइस नहीं मिलेगा। यहाँ पे चूंकि उसको पता बाद में चला, वो घोड़े को ढूंढ पहले ही चुका था, तो उसको प्राइस नहीं मिलेगा। Under the provisions of the Contract Act 1872, ये हम जो टॉपिक पढ़ रहे हैं ये कॉन्ट्रैक्ट एक्ट कहलाता है। Identify the type of offer which was made by Badar, general offer, क्योंकि पब्लिक एट लार्ज को की गई थी। Also state whether Aftab would be able to claim the amount of reward under the circumstances. No. और रीजन क्या लिखेंगे आप?
Because
Offer was not communicated. Next question 7. अब ये भी पास्ट पेपर का क्वेश्चन है, स्प्रिंग 2019। अहमद, इसमें अल्फाज के ऊपर आपने गौर करना है कि जो एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन हो रही है उसके अल्फाज क्या हैं। Ahmad being interested in purchasing Adil's DHA property sent him this letter on 1st March 2019. 1 मार्च को उसने लेटर भेजा। I have heard that you are selling your DHA property. I am very much interested in purchasing it. Will you please consider selling the same to me? What is the highest price you have been offered so far? अभी तक की तुम्हारी हाईएस्ट प्राइस क्या है?
इंफॉर्मेशन पूछी।
हाईएस्ट प्राइस क्या है? अच्छा, अगर किसी से पूछे, मैं इनसे पूछूं, भाईजान शर्ट तो बड़ी अच्छी पहनी है माशाल्लाह, कितने के लिए है? ठीक है सर 2000 की। मैं कहूँ ये लो 2000 उतारो शर्ट। इन, ये, ये मुझे इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं कि बेचने की ऑफर कर रहे हैं, इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं है कि ये कह रहे हैं ठीक है सर मैं बेचने को भी तैयार हूं। तो उसने इन्फॉर्मेशन पूछी, उसने कहा मैं खरीदना चाहता हूं, हाईएस्ट प्राइस क्या है जो तुम्हें मिली है? Adil replied highest quote for the property till now is rupees 35 million. खत्म। क्या आदिल ये कह रहा है कि मैं इस पे तुम्हें बेचूंगा?
ये ध्यान में रखिएगा। अहमद ने कहा अच्छा I agree to buy your DHA property for rupees 36 million, मैं इसे 36 मिलियन में खरीदता हूँ। Subsequently Adil received an offer from Hamid quoting rupees 38 million for, फिर उसके बाद आदिल को हामिद, हामिद कोई और है, किसी और प्रॉपर्टी से 38 मिलियन की ऑफर आई और हामिद उसको बेचना चाह रहा है। What will be Adil's liability? नहीं, हामिद, हामिद से आई और आदिल उसको बेचना चाह रहा है। What will be Adil's liability towards Ahmed if he wishes to make the sale to Hamid? क्यों? क्या इसका यह मतलब है कि अहमद और आदिल के दरमियान में कोई एग्रीमेंट नहीं हुआ, कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ? कोई कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उसने इंफॉर्मेशन दी थी। ये जो अहमद ने रिप्लाई किया था ना I agree 30, ये ऑफर थी जो उसने एक्सेप्ट नहीं किया अभी तक, तो इसका मतलब है वैलिड कॉन्ट्रैक्ट नहीं हुआ। कुछ समझ आई आपको? इसमें जो वर्डिंग थी ना लेटर की, ये अहम थी कि इसमें कहीं पे भी अद-, आदिल ने ऑफर नहीं की, सिर्फ इंफॉर्मेशन शेयर की है। ये बिल्कुल ऐसी है जैसे, अ, डिपार्टमेंटल स्टोर पे भी उन्होंने जो चीजें रखी होती हैं वो एक तरह से इंफॉर्मेशन ही होती है। ये चीज 50 रुपए की है, ये चीज 100 रुपए की है, ये चीज 1000 रुपए की है, इंफॉर्मेशन ही। कस्टमर जब उस इंफॉर्मेशन को लेके जाके कहता है मैं इसको खरीदने को तैयार हूँ, वो कस्टमर की तरफ से इंफॉर्मेशन है। तो यहाँ कस्टमर की तरफ ऑफर है। यहाँ पे आदिल ने जब उसे बताया कि हाईएस्ट स्कोर 35 मिलियन है, वो तो इंफॉर्मेशन दे रहा है। आदिल ने इसके बाद, ये अहमद ने जब उसके बाद जवाब दिया ना कि ये लो 36 मिलियन, ये ऑफर थी जी।
सर क्वेश्चन फोर के अंदर सर जैसे सलमान और
अच्छा ये बताइए, ये क्वेश्चन क्लियर? हाइब्रिड में कोई क्वेश्चन हो किसी स्टूडेंट का तो पूछ लें जी। आप पूछिए।
सर क्वेश्चन फोर के अंदर जैसे सलमान और इरफान के दरमियान घोड़ा सेल करने का पहले एग्रीमेंट हो गया।
क्वेश्चन 4 उन्होंने कहा जी।
सर इसके अंदर बस ये हो कि ना घोड़े की डिलीवरी एक वीक के बाद हो, तो एक वीक खत्म होने से पहले घोड़ा मर जाए तो फिर क्या होगा?
हाँ, ये आज के लेक्चर का कंसेप्ट है। उन्होंने कहा सर फर्ज कीजिए तय ये पाया सलमान इरफान से घोड़ा खरीदेगा, लेकिन घोड़े की डिलीवरी होगी एक महीने के बाद और ड्यू डेट आने से पहले पहले घोड़े की डेथ हो जाए, घोड़े की डेथ हो जाए। अब दो अल्फाज हैं, आपने मुझे बताना दोनों में फर्क है कि नहीं। एक है कॉन्ट्रैक्ट टूटना या कॉन्ट्रैक्ट तोड़ना, एक है कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो जाना। मैं दोनों में फ-, पहले ये बताइए फर्क है कि नहीं? फर्क है, ठीक है। इसी तरह लॉ में दो टर्म्स हैं, एक है ब्रीच ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, एक है discharge of contract. Breach of contract का मतलब है जब पार्टी के, दोनों पार्टी में से किसी एक की वजह से कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो पाया, और डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट का मतलब है कि किसी भी रीजन की वजह से कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो पाया। जैसे अब अगर उस सब्जेक्ट मैटर की डेथ ही हो जाए, डिस्ट्रॉय हो जाए, तो क्या घोड़ा मर गया, अब उस घोड़े की सेल परचेज हो सकती है? नहीं हो सकती। इसको हम कहते हैं डिस्चार्ज ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो गया, कॉन्ट्रैक्ट बिकम्स इम्पॉसिबल।
अब ये कॉन्ट्रैक्ट पूरा नहीं हो सकता। मैंने टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट बताई है आपको, वाइड वाइड नहीं, वो नहीं अभी बताई।
सर अगर किसी पार्टी ने कोई एक्सपेंस किए हों उसके लिए।
हाँ, तो वो क्या क्या होंगे ये भी सारा आगे आएगा, आगे डिस्कस करेंगे, ये पूरा चैप्टर है इसके ऊपर, तो डिस्कस करेंगे हम कि क्या होगा। चलिए ये बस कंप्लीट हो गया जी, बंद कर दीजिएगा ये प्रोजेक्टर। ये थे हमारे क्वेश्चन असाइनमेंट के। अब आज चलते हैं आज के कंसेप्ट की तरफ। आज का कंसेप्ट छोटा सा है, परेशान नहीं होना आपने। इसके क्वेश्चंस कुछ ज्यादा हैं, होम असाइनमेंट के क्वेश्चन ज्यादा हैं, लेकिन अच्छे क्वेश्चन आप उनको प्रैक्टिस कीजिएगा, कंसेप्ट छोटा ही है। Revocation or lapse of an offer, revocation or lapse of, बल्कि मेरा ख्याल है इधर ही होगा, बट ठीक ठीक है, शुक्रिया। Revocation or lapse of an offer का मतलब है कि एक ऑफर कब खत्म हो जाती है, कब खत्म हो जाएगी। एक तो यह है ना कि ऑफर कबूल हो जाए, कॉन्ट्रैक्ट बन जाए, एक है ऑफर कैंसिल हो जाए, खत्म हो जाए, उसका कोई लीगल स्टेटस नहीं रहेगा, वो कब है? ये उसकी कुछ सिचुएशंस हैं। पहली सिचुएशन रेवोकेशन भी कहते हैं, लैप्स ऑफ एन ऑफर भी कहते हैं। लैप्स ऑफ एन ऑफर या रेवोकेशन ऑफ ऑफर। रेवोकेशन का मतलब होता है कैंसलेशन, कि ऑफर कब कैंसिल हो जाएगी। लैप्स का मतलब यही कि ऑफर खत्म हो। रेवोकेशन पॉसिबल है बाय ऑफरर, मतलब ऑफरर कौन होता है? कर रहा होता है। मैंने भाईजान से कहा क्या आप ये चेयर खरीदेंगे, ये मैंने इनको ऑफर दी, ये भी सोच रहे हैं, अभी सोच रहे हैं, और थोड़ी देर बाद मैंने कह दिया कि अब मैंने चेयर नहीं बेचनी। क्या मैं ये कह सकता हूं? बिल्कुल कह सकता हूं। अब उसके बाद ये कहे नहीं नहीं मुझे मंजूर है, चेयर बेचे। लेकिन याद रखिए ऑफरर ऑफर को रिवोक कर सकता है, ऑफरर ऑफर को कैंसिल कर सकता है एक्सेप्टेंस से पहले पहले। अगर इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, अगर इन्होंने एक्सेप्ट कर लिया तो फिर मैं रिवोक नहीं कर सकता, फिर ये कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। ये बात समझ आती है? इसमें एक ट्विस्ट है छोटा सा। ट्विस्ट ये है कि मैंने इन भाईजान से कहा ये चेयर है, क्या आप खरीदेंगे? ये सोच रहे हैं। मैंने कहा चलें आपको तीन दिन का टाइम देता हूं, सोच लें। तीन दिन का टाइम देता हूं, सोच लें। तीन दिन गुजर गए, चौथे दिन आए, कहने लगे मंजूर है। मैंने कहा मैंने नहीं बेचनी। क्या तीन दिन का टाइम पूरा होने के बाद ऑफर लैप्स हो गई कि अभी भी वैलिड है?
मैंने तीन दिन का टाइम दिया था बस, तीन दिन गुजर गए, ऑफर लैप्स कर गए। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट सुने जरा। मैं कहा चेयर खरीदोगे? इन्होंने कहा सर मैं सोच लूं मैं। मैंने कहा चलो तुम्हें तीन दिन दिए सोचने को। दूसरे दिन मैंने इनको फोन करके कहा अब मैं चेयर तुम्हें नहीं बेचूंगा। क्या ऑफर कैंसिल कर सकता हूं? इस टाइम दे के भी ऑफर कैंसिल कर सकता हूं? लॉ कहता है यस कर सकते हैं। बिफोर एक्सेप्टेंस है तो कर सकते हैं, एक्सेप्टेंस से पहले है तो किसी भी वक्त कर सकते हैं, एक्सेप्टेंस के बाद नहीं कर सकते, एक्सेप्टेंस के बाद नहीं कर सकते। नहीं, ये ऑफर है लेकिन ऑफर के साथ मैंने टाइम बता दिया, इसको टाइम लगा दिया, कंडीशन कि तीन दिन के अंदर अंदर जवाब दे दो, तीन दिन के अंदर अंदर, ठीक है, कर सकते। नेक्स्ट बाय ऑफरी, क्या रेवोकेशन ऑफरर तो कर सकता, ऑफरी भी कर सकता है, ऑफरी भी कर सकता है, यस। मैंने कहा भाई चेयर खरीदनी है, इन्होंने कहा नहीं। अब क्या हुआ, ये रेवोकेशन बाय ऑफरी हो गया, रेवोकेशन बाय ऑफरी हो गया। लेकिन इसमें भी ट्विस्ट है, डिस्कस करें। पहले चेयर मैंने कहा भाई क्या चेयर खरीदोगे? उन्होंने कहा सर सोच के जवाब देता हूं। अगले दिन इन्होंने मुझे लेटर लिखा, नहीं मैं चेयर नहीं खरीदूंगा, और लेटर जो है वो रास्ते में आ रहा है। इन्होंने क्या लिखा? खरीदूंगा। इन्होंने लेटर पहुंचने से पहले पहले मुझे फोन करके कहा मैं चेयर खरीदूंगा। बताइए कॉन्ट्रैक्ट हो गया कि नहीं? क्यों? पहले तो इन्होंने ना किया, पहुंची नहीं है। रेवोकेशन उस वक्त इफेक्ट होगी जब ऑफरर तक पहुंचेगी, जब मेरे तक पहुंचेगी ना तब रेवोकेशन इफेक्ट होगी। अगर इन्होंने रेवोकेशन की तो सही, लेकिन अभी मेरे तक पहुंची नहीं, तो वो रेवोकेशन नहीं है। मेरे तक पहुंचने से पहले पहले ये इसको एक्सेप्ट करना चाहें तो कर सकते हैं। बात समझ आई? नहीं समझ आई भाई? हाँ जी आ गई। फिर बताइए, मैंने इनसे पूछा भाई चेयर खरीदोगे? इन्होंने कहा सर सोच के जवाब देता हूँ। अगले दिन इन्होंने लेटर लिखा यस, पहले नो का लिखा था ना, अब यस का लिखा, मुझे मंजूर है। लेटर मेरे तक नहीं पहुंचा, इन्होंने उससे पहले मुझे फोन करके कहा नो। बताइए क्या कॉन्ट्रैक्ट हुआ कि नहीं हुआ? कॉन्ट्रैक्ट क्यों नहीं हुआ? क्योंकि एक्सेप्टेंस मेरे तक पहुंची ही नहीं, कम्युनिकेट ही नहीं हुई, ठीक है, और ऑफर मेरे तक, रेवोकेशन पहले कम्युनिकेट हो गए। क्लियर हुई?
हाँ, अगला तीसरा मेरा पॉइंट यही था, शाबाश, सही लाइन पे सोच रहे हैं भाई। ये दोनों समझ आ गए। इसका मतलब ये हुआ, अहम चीज ये है कि ऑफरी ने जो भी कम्युनिकेट किया वो मेरे तक पहुंचा कब। अगर उसने रूल क्या, लॉ ये कहता है अगर ऑफरी रेवोकेशन और एक्सेप्टेंस दोनों कम्युनिकेट करे ना, तो इससे फर्क नहीं पड़ता पहले उसने क्या लिखा बाद में क्या लिखा है, फर्क इससे पड़ता है कि ऑफरर तक पहले क्या पहुंचा। अगर इसने दो लेटर लिखे, एक में यस लिखा मैं खरीदूंगा, एक में लिखा नो, और दोनों पोस्ट कर दिए और मेरे तक दोनों एक ही दिन पहुंचे, लॉ क्या कहता है? जो पहले खुलेगा। है जी बात, जो, क्योंकि कम्युनिकेशन तब होगी ना। लॉ कहता है रेवोकेशन उस वक्त इफेक्टिव होगी when it reaches offerer, ठीक है। कुछ जगहों पे लिखा होता है when it reaches offerer, कुछ जगहों पे लिखा होता है when it comes to knowledge of offerer. ये जो है ना when it comes to knowledge of offerer, ये ज्यादा बेहतर अल्फाज है, लेकिन आपके लेवल पे दोनों में से जो मर्जी लिख लें दोनों ठीक है। ये बात समझ नहीं। ऑफर रिवोक हो सकती है ऑफरर की तरफ से भी, ऑफरी की तरफ से भी। ऑफरी रिवोक कर सकता है, कैसे? सीधा नो करके। ऑफरर रिवोक कर सकता है, यस, वो भी नो करके। लेकिन रूल क्या, अगर ऑफरर ने रिवोक करना है ना, एक्सेप्टेंस से पहले पहले करे, और ऑफरी ने रिवोक किया ना, तो जब मेरे तक पहुंचेगी तब इफेक्टिव होगी, उससे पहले अपना माइंड चेंज करना चाहे कर सकता है। दो पॉइंट हो गए। नॉन फुलफिलमेंट ऑफ कंडीशन अभी पढ़ा, कौन से वाला एग्जाम्पल? तीन दिन वाली। क्या घोड़ा था, क्या आप घोड़ा खरीदना चाहते हो? अगर खरीदना चाहते हो तो तीन दिन के अंदर अंदर पैसे डिपॉजिट करवा दो। अगर उस बंदे ने तीन दिन के अंदर पैसे डिपॉजिट नहीं करवाए, कंडीशन थी ना, तीन दिन के अंदर पैसे डिपॉजिट नहीं करवाए, तो ये क्या होगा? No fulfilment of condition. Offer में भी कंडीशन पड़ा था कि नहीं पड़ा था? ऑफर में भी कंडीशनल, और अगर ऑफर के साथ जो कंडीशन थी अगर पूरी ना करे तो क्या होगा? ऑफर फारग हो जाएगी। और क्या होगा? ऑफर फारग हो जाएगी। आपको कंपनी की तरफ से लेटर मिले कि आपको जीएम फाइनेंस की पोस्ट पे अपॉइंट किया जाता है, अगर आपको मंजूर है तो चार तारीख को सुबह नौ बजे दफ्तर रिपोर्ट करें, आप नहीं रिपोर्ट करते, कंडीशन ऑफर है ना, ठीक। आपने फोन पे तो कह दिया एक्सेप्टेड, लेकिन पहुंचे नहीं है। ऑफर अगले दिन पहुंचे, ऑफर क्या हो गई? ये केस स्टडी है, उसमें पॉइंट किया कि बंदे को उसे कहा वो नहीं आया, ठीक है, दो दिन के बाद उन्होंने कहा हमने तो बंदा रख लिया, उन्होंने कहा अपॉइंटमेंट लेटर मुझे भेजा, बंदा क्यों रख लिया? कंडीशन थी कि इस दिन तुमने आना है, तुम उस दिन नहीं आए, दो दिन के बाद आए हो। तो अगर ऑफर के साथ कंडीशन हो, जो हो सकती है ऑफर में भी कंडीशनल, और दूसरी पार्टी इस कंडीशन को पूरी ना करे तो offer acceptance not in prescribed manner.
Acceptance not in बाज़ औक़ात ऑफर में लिखा जाता है, ये है कंडीशन की तरह ही ऑफर में लिखा जाता है कि अगर आपको हमारी ऑफर मंजूर है तो बराए मेहरबानी बजरिया लेटर इतला दीजिए या ईमेल के ज़रिए से इतला दीजिए या ज़ाती तौर पे आके इतला दीजिए। ऑफर में ये चीज़ें लिखी जा सकती हैं, ठीक है। अगर आप हम ये प्रॉपर्टी सेल करना चाहते हैं फिफ्टी थाउजेंड में, अगर आप विलिंग हैं तो आप हमारे ऑफिस में आके बजाते खुद इतला दीजिए। अगर उन्होंने बजाते खुद नहीं आए लेकिन यस कर दिया थ्रू लेटर, इसको हम क्या कहेंगे? Acceptance not in prescribed manner. Acceptance prescribed manner में नहीं है। जब एक्सेप्ट यानी प्रेस्क्राइब्ड मैनर कौन सा? जो ऑफर में दिया गया था, ऑफर में दिया गया था।
आगे।
आपने कभी इस तरह की ऑफर देखी सुनी? कोई एग्जाम्पल है आपके पास?
सर ये no no fulfilment of condition
हाँ, मैं उसी की तरफ आ रहा हूँ, शाबाश, बिल्कुल सही लाइन पे सोच रहे हैं आप। पहले बताइए प्रेस्क्राइब मैनर समझ आ गया? मैनर का मतलब क्या? इतला कैसे पहुंचानी है? फोन के जरिए से, ईमेल के जरिए से, फैक्स के जरिए से, बजाते खुद जाना है। कैसे ऑफर? जो ये ऑफर में लिखा होता है। अगर आप एक्सेप्टेंस दे तो सही, लेकिन उस प्रेस्क्राइब्ड मोड में नहीं, किसी और तरीके से, तो उसे कहते हैं acceptance not in prescribed mode. Acceptance not in prescribed, prescribed manner या प्रेस्क्राइब्ड मोड। लॉ ये कहता है इससे भी ऑफर लैप्स हो जाती है, लेकिन इसमें और इसमें फर्क क्या हुआ? ये भी तो एक तरह से इसमें लॉ का पॉइंट ऑफ व्यू थोड़ा सॉफ्ट है, सॉफ्ट है। लॉ ये कहता है कि अगर पार्टी ने आपको प्रेस्क्राइब्ड में एक्सेप्टेंस तो दी, प्रेस्क्राइब्ड मैनर में नहीं दी, तो ऑफरर की जिम्मेदारी, ऑफरर के पास ऑप्शन है, चाहे एक्सेप्टेंस को एक्सेप्ट करे चाहे ना करे। है ना जी बात है कि नहीं जी बात? कितनी अजीबोगरीब बात आपको बताई। क्या बताई कि मैंने आपसे कहा कि अगर आप ये गाड़ी खरीदना चाहते हैं तो आप बजाते खुद मेरे घर आ जाएं और ये गाड़ी खरीद लें। आप बजाते खुद नहीं आए, आपने अपने भाई को भेज दिया। एक्सेप्टेंस तो है not in prescribed manner. Law ये कहता है कि इसमें ऑफरर के पास ऑप्शन है, चाहे एक्सेप्ट करे चाहे ना करे, लेकिन अगर ऑफरर इसको रिजेक्ट करता है तो उसे बताना पड़ेगा कि मैंने जो मैनर कहा था आपने उसे डेविएट किया है, मैंने जो मैनर कहा था आपने उसे डेविएट किया है, अब ये मैं एक्सेप्ट नहीं करता, मेरी ऑफर खत्म। नो फुलफिलमेंट ऑफ कंडीशन और acceptance not in prescribed manner, दोनों में एक ही फर्क है कि जब कोई पार्टी कंडीशन, ऑफर की कंडीशन फुलफिल ना ना करे तो ऑफर खत्म हो जाती है। इसमें हमने उसको बताना भी नहीं होता कि तुम्हारी ऑफर इसलिए कैंसिल हुई है कि तुमने कंडीशन पूरी नहीं की। लेकिन अगर acceptance not in prescribed manner में हो ना, तो इसमें हमने उस बंदे को बताना होता है कि भाई ऑफर खत्म है और इसकी रीजन ये थी।
यानी इसमें उस बंदे को इतला देनी है acceptance not in prescribed manner में, ठीक है। अगर ये अपने भाई को भेजते हैं तो मैं कहता हूँ नहीं, मैं लेकिन मैं इनको बताऊंगा फोन करके, भाई साहब मैंने ऑफर आपको दी थी ना, मैंने कहा था खुद आइएगा, आपने भाई को भेज दिया, अब ये ऑफर खत्म हो गई। ये कम्युनिकेट करना मेरे लिए जरूरी है। कब? Acceptance not in prescribed manner, not fulfilment of condition में नहीं है। और ये दोनों में फर्क है, कंडीशन कोई भी लगा सकते हैं आप, टाइम की, पेमेंट की, एडवांस की, डेज की, कोई भी कंडीशन लगा सकते हैं आप, लेकिन acceptance not in prescribed manner का ताल्लुक किससे है कि एक्सेप्टेंस आप तक किस मोड ऑफ कम्युनिकेशन के जरिए से पहुंच रही है।
सर ज़रूरी था।
वो लेटर भी हो सकता है, वो फैक्स भी हो सकता है, इसका ताल्लुक सिर्फ मोड ऑफ कम्युनिकेशन से है, मोड ऑफ कम्युनिकेशन। ये कंडीशन हजारों तरह की आप लगा सकते हैं ऑफर के साथ। ठीक, आगे चलते हैं। टाइम पास्ट, टाइम पास्ट, अगर ऑफर का टाइम था कि भाई तीन दिन के अंदर अंदर सोच लो, और तीन दिन गुजर गए, ऑफर भी काउंटर ऑफर, काउंटर, हाँ अगर टाइम बताया नहीं गया तो फिर रीजनेबल टाइम। देखिए जो चीज मेंशन ना ना हो वो फिर रीजनेबल, लॉ कहता है हम रीजनेबल इंपोज करवाएं, लेकिन ये होता है, लेकिन ये होता है कुछ चीजों के ऊपर रूल लगता है रीजनेबल का, ठीक है। कुछ जो सब्जेक्ट मैटर होता है ना, सब्जेक्ट मैटर, उसके बारे में इंफॉर्मेशन क्लियर होनी चाहिए, उस पर ये रूल नहीं लगेगा। Counter offer clear, counter offer का मतलब क्या होता है? बदले में subsequent illegality और डिस्ट्रक्शन ऑफ सब्जेक्ट मैटर। ये वही, ये एग्जांपल वही जो भाई ने उठाया था क्वेश्चन, क्या था? घोड़ा मर गया स-, स-, हफ्ते से पहले पहले, हाँ जी, तय ये पाया एक महीने बाद घोड़ा डिलीवर किया जाएगा, उससे पहले पहले घोड़ा अगर मर गया, डिस्ट्रक्शन डिस्ट्रॉय हो गया, कॉन्ट्रैक्ट खत्म, ऑफर खत्म, ऑफर खत्म, डैमेजेस का भी नहीं सोचना, वो भी नहीं मिलते, एडवांस वगैरह वो वाप-, वापस कर दिया जाता है। <clears throat> अच्छा, इसमें दो अल्फाज हैं, सबसीक्वेंट इलीगैलिटी, सबसीक्वेंट डिस्ट्रक्शन। पहले तो मुझे बताइए लफ्ज सबसीक्वेंट का मतलब समझ आ रहा है? <clears throat> ऑफर देने के बाद अगर सब्जेक्ट मैटर डिस्ट्रॉय हो जाए, <clears throat> गाड़ी थी आग लग गई, घोड़ा था मर गया, तो ऑफर खत्म। ऑफर क्या कॉन्ट्रैक्ट भी हुआ होता तो वो भी खत्म हो जाता, हो ही नहीं सकता। दूसरा सबसीक्वेंट इलीगैलिटी, इसका मतलब क्या है? गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया, गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया कि पहले पंजाब से फॉर एग्जांपल अगर बलूचिस्तान में राइस भेजी जाती थी, गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया कि अब की बार पंजाब में फसल ठीक नहीं हुई तो यहाँ पे अब बलूचिस्तान फॉर एग्जांपल नहीं भेजी जाएगी। तो जो भी ऑफर इससे पहले बलूचिस्तान और पंजाब के ताजिरों ने एक दूसरे से की हुई थी, अब ये गवर्नमेंट की तरफ से बैन लगने के बाद ये क्या हो जाएगी? इलीगल, ऑटोमेटिकली खत्म।
क्लियर? सब्सिक्वेंट इलीगल, इस, ये, ये बहुत अहम कंसेप्ट है, बहुत, इसको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। अगर आपने ऑफर की और उस ऑफर के करने के बाद जिस चीज की ऑफर थी उसके ऊपर गवर्नमेंट ने बैन लगा दिया या वो चीज ही मर गई, डेथ हो गई, डिस्ट्रॉय हो गई, तबाह हो गई, तो फिर वो ऑफर भी खत्म हो गई, ऑफर भी वाइड। और लास्ट, डेथ आर इंसेनिटी का मतलब इंसेन, पागल हो जाना, मर गया। अगर ऑफरर या ऑफरी में से कोई पागल हो जाए, ऑफर खत्म। ऑफरर या ऑफरी में कोई पागल हो जाए तो, लेकिन इसमें भी एक ट्विस्ट है, इसमें भी ट्विस्ट है। मैं नहीं, ये भाई, इन भाई ने इनको ऑफर किया कि आप मेरी मोटरसाइकिल खरीदोगे, ठीक है। अब सुने, खुदा चले ए ने बी को की, ए ने बी को की ऑफर, क्या आप मेरी मोटरसाइकिल खरीदोगे? बी की डेथ हो गई, ऑफर खत्म, ठीक। अब सुने, ए ने बी को ऑफर की, क्या मेरी बाइक फिफ्टी थाउजेंड में खरीदोगे? अब ए की डेथ हुई, ऑफर खत्म नहीं हुई। डिपेंड करता है बी को पता चला कि नहीं। अगर बी को पता चल गया ए की डेथ हो गई है, ऑफर खत्म। लेकिन अगर बी को अभी पता नहीं चला ए की डेथ हुई है, ऑफर वैलिड है। अगर बी एक्सेप्ट कर लेता है, लेटर लिख लेता है कि I accept your offer, तो याद रखें ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया, ये कॉन्ट्रैक्ट हो गया। नहीं समझ आई? फिर से सुने, ए ने बी से कहा, ऑफर की, क्या आप गाड़ी खरीदोगे, क्या आप मेरी गाड़ी खरीदोगे? अब ए की डेथ हो गई, बी की डेथ हो जाए ना, वो तो कहानी उधर ही खत्म। ए की डेथ हो गई, बी को नहीं पता अभी। लॉ ये कहता है यहाँ पे डिपेंड करता है बी को नॉलेज ऑफ डेथ है कि नहीं है। अगर बी को नॉलेज ऑफ डेथ है कि यार ए ने मुझे ऑफर की थी, उसकी डेथ हो गई है, तो ऑफर खत्म। लेकिन अगर बी को अभी नहीं पता चला कि ए की डेथ हो गई है, वो इग्नोरेंट है और उसने एक्सेप्टेंस लेटर पोस्ट कर दिया, उसने ए के एड्रेस पे एक्सेप्टेंस लेटर पोस्ट कर दिया, तो याद रखे अब एक्सेप्टेंस इसकी हो गई, कॉन्ट्रैक्ट हो गया।
सर इसके लिखे
अब हाँ सवाल यह है कि कॉन्ट्रैक्ट पूरा कौन करेगा? ए तो मर गया, ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव। इसको थोड़ा घर जाके तसल्ली से आपने पढ़ना और सोचना है, ये डेथ वाला केस, ठीक है, डेथ वाला सबसे अहम ये। अब फ्यूचर की स्टडीज को भी सामने रख के बता रहा हूं, फिर उसके बाद दूसरे नंबर पे ये डेथ वाला अहम है। ये दो इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। और बी की डेथ हो गई एक्सेप्टेंस से पहले पहले, तो तो ऑफर उधर ही खत्म ना, वो तो स्ट्रेट अवे खत्म। मसला ये है कि जब ऑफर करने वाले की डेथ हो। अच्छा, ये आपने होम असाइनमेंट लाजमी करके आनी है, कल इसको भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। थोड़े ये क्वेश्चन जी, हाइब्रिड में कोई क्वेश्चन है तो पूछ लीजिए। जी जी, हाइब्रिड में क्वेश्चन पूछ लें।
अगर तीन
हो गया घोड़े जो पुराने मालिक है उनके पास है एक दिन के लिए।
एक मिनट खामोश हो, थोड़ी देर क्वेश्चन सुनने दें। जी मेरे भाई दोबारा पूछिए।
सर घोड़े की डील डन हुई है।
जी जी ठीक है,
जो पुराने मालिक है उनके पास है एक रात के लिए घोड़ा, अगर उसमें मर गया तो उसमें क्या होगा?
जी ठीक है। देखें, आ-, आ-, आपने कहा डील डन हो गई है, इसका मतलब है ऑफर और एक्सेप्टेंस दोनों हो गई है, ऐसा ही है?
यस।
तो दोनों के दरमियान में कॉन्ट्रैक्ट हो गया। कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद अगर सब्जेक्ट मैटर की डेथ हो जाए तो याद रखें ये कॉन्ट्रैक्ट ही खत्म हो जाता है। ये अभी आप इस तरफ ना सोचें, अभी सिर्फ देखें, ये मैंने आपको बताया ना सबसीक्वेंट इलीगैलिटी या डिस्ट्रक्शन, ये ऑफर के बाद होगी तो भी इनवैलिड हो जाएगी ऑफर, एक्सेप्टेंस के बाद होगी तो भी इनवैलिड हो जाएगी, तो भी सबसीक्वेंट इलीगैलिटी और डिस्ट्रक्शन ना सिर्फ ये कि ऑफर को कैंसिल कर देता है बल्कि ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ हो ना उसको भी कैंसिल कर देता है।
सर अगर उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव तक एक्सेप्टेंस पहुंचने से पहले बी को पता चल गया है कि उसकी डेथ हो गई है, तो फिर क्या केस है?
देखिए अगर बी ने एक्सेप्टेंस लेटर पोस्ट कर दिया ना तो एग्रीमेंट हो गया, कॉन्ट्रैक्ट हो गया। अब इसके बाद अगर बी को पता चल जाए कि ए की डेथ हो गई है तो भी कॉन्ट्रैक्ट हो चुका है। अब ए के रिप्रेजेंटेटिव पूरा करेंगे इसको, ठीक है जी।
अरे एक्सेप्टेंस के बाद बी मर जाता है तो उसके लिए
अगर एक्सेप्टेंस के बाद यानी कॉन्ट्रैक्ट हो गया, याद रखिए जनरल रूल, कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद कोई भी पार्टी मर जाए उसके लीगल रिप्रेजेंटेटिव पूरा करते हैं।
बी के बी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव
बिल्कुल, अगर, अगर इसने ऑफर की, ऑफर करने के बाद इसकी डेथ हो गई, बी को नहीं पता, बी ने एक्सेप्टेंस दे दी, पोस्ट कर दिया लेटर, उसके बाद बी की भी डेथ हो गई, कॉन्ट्रैक्ट तो हो गया ना, दो इस बी के लीगल रिप्रेजेंटेटिव ए के लीगल रिप्रेजेंटेटिव से पूरा करवाएंगे।
तो दोनों के लीगल।
ये क्वेश्चन हमारे केस स्टडी सिलेबस में आई हुई है पास्ट पेपर में।
एडवांस दे दिया और उसके घर वालों को नहीं पता कि।
ये सारी चीजें बाद में हम डिस्कस करेंगे, ये थोड़ी एडवांस की चीजें डिस्कस करेंगे, ये डिस्कस हुआ है लॉ में अंदर। आज का लेक्चर यहाँ पे खत्म करते हैं हम, अल्लाह हाफिज।